नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज का video मेरा उन भाइयों के लिए है जो शराब पीते हैं। दोस्तों, जो लोग शराब के लिए तड़फ रहे हैं और जिनके पास बहुत कम शराब है या कहीं से थोड़ी बहुत उनको मिल रही है, तो दोस्तों अगर आपके पास एक बोतल भी है तो उस बोतल को आप कई दिनों तक चला सकते हैं और एक बोतल से आप रोज़ अच्छा जो सुरूर है वो बन जाएगा। एक बोतल रोज़ ना पिएं, लेकिन एक बोतल आपके लिए कम से कम कम से कम पंद्रह दिनों के लिए बहुत है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी बोतल, एक बोतल जो है वो पंद्रह दिनों के लिए सेटिस्फाइड हो, तो इस video को पूरा देखें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आजकल लॉकडाउन चला है और सबसे पहले मैं ये भी कहूँगा कि आप घरों में रहें, सुरक्षित रहें। और आज मैं आपको शराब पीने का तरीका बताता हूँ कि कैसे आपने एक बोतल जो है पंद्रह दिनों तक चलानी है और जिस तरह से आप रोज़ पीते हैं या कभी कभार पीते हैं, तो दोस्तों आप थोड़ी सी शराब से ही एक अच्छा खासा सुरूर बना लेंगे। तो दोस्तों, इस शराब को पीने का तरीका क्या होगा? नंबर वन, अगर आप शराब पी रहे हैं तो जैसे आपने क्या करना है कि दो ढक्कन शराब के लेने हैं, सिर्फ दो ढक्कन, ज़्यादा नहीं। और ये ठीक आपने खाना खाने से पहले आधा घंटा प्रोग्राम शुरू करना है। तो कैसे करना है, दो ढक्कन शराब के, इसमें आप कोक या फिर सोडा मिला सकते हैं, लेकिन इस चीज़ का मिश्रण कितना होना चाहिए। अगर आपने दो ढक्कन शराब के लिए हैं तो चार ढक्कन आपने कोक के या सोडा के या नॉर्मल वाटर के या नॉर्मल पानी के डालने हैं और उसको आपने एक बार में नहीं पीना है। उसको आपने कितनी देर में पीना है, मान लिया टोटल आपके हुए छः ढक्कन, तो छः ढक्कन को आपने कम से कम उसको आपने तीन बार पीना है, यानी कि तीन घूंट बनाने हैं। एक घूंट लिया, पाँच मिनट का गैप दे दिया या कम से कम दो मिनट का गैप दो, और फिर दो मिनट के बाद दूसरा घूंट और फिर दो मिनट के बाद तीसरा घूंट।
अब कम से कम आप पंद्रह मिनट रुक जाइए और पंद्रह मिनट के बाद आप महसूस करेंगे कि आपको जो आप एक पैग या दो पैग लगाने के बाद आपका सुरूर बनता था, वो महज मात्र दो ढक्कन से ही हो गया। और फिर आप क्या करें, खाना खाने से कोई सात आठ मिनट पहले या दस मिनट पहले आपने शराब के चार ढक्कन लेने हैं। चार ढक्कन लेकर के उसमें आपने आठ ढक्कन कोक के या नॉर्मल पानी के या सोडा के ले लेना है, उसमें डाल दीजिए। और उसको आपने कितने घंटों में तब्दील करना है, चार घंटों में। और प्रोसेस वही रहेगा, दो दो मिनट के बाद आप एक एक घूंट लेंगे और आप देखेंगे कि इतना अच्छा आपको लगेगा इस तरह शराब पीने से। अगर एक तो आपको जो शराब का खर्चा भी कम होगा, आपकी एक बोतल कई दिनों तक चली रहेगी और इसका कोई नुकसान नहीं होगा। दोस्तों, हमारा ये जो video बनाने का मकसद है, ये शराब को प्रमोशन या प्रमोट करने के लिए नहीं है कि आप शराब पिएँ, रोज़ पिएँ, लेकिन जो लोग पीते हैं, अगर इस ढंग से आप पिएंगे तो दोस्तों ये एक दवाई की तरह इस्तेमाल करे होगी, मतलब दवाई की तरह काम करेगी। क्योंकि जैसे आप लॉकडाउन में पूरा दिन घर में पड़े रहते हैं, बोर हो जाते हैं, टीवी देख रहे हैं या मोबाइल चला रहे हैं, तो इससे क्या होगा कि आप एक एक्स्ट्रा मतलब रिलीफ महसूस करेंगे, आपका मूड जो है वो फ्रेश हो जाएगा, तरोताज़ा हो जाएगा। इसके पीछे बेसिक रीज़न ये भी है क्योंकि जितना आदमी आराम करता है, असली वजह जो है, मान लिया अगर आप जितना मैंने बताया आपको, अगर आप उतना पीते हैं तो कम से कम आपको कोई तीन चार पैग जो होते हैं उसके बराबर नशा होता है इसका। क्योंकि जितना आदमी रिलैक्स मूड में हो तो उतना ही ज़्यादा नशा होता है, क्योंकि आप पार्टीबाजी नहीं कर सकते इस चीज़ में। जैसे दो चार लोग बैठ जाते हैं, बोलते हैं, बोलने पर क्या होता है, नशा डाउन होता है। आप अकेले पिएंगे, किसी से बोलेंगे नहीं, तो आपका जो नशा है या आपका जो सुरूर है वो और ज़्यादा बढ़ेगा। तो जैसे आपने अब आपके घर में आप अकेले हैं, अकेले पिएंगे तो किसी से ज़्यादा बोलेंगे नहीं, क्योंकि आपने अक्सर देखा है कि जो दो चार लोग जब बैठ जाते हैं तो वहाँ पे फिर बातें भी उतनी लंबी और चल पड़ती हैं।
एक घंटे की जगह चार घंटे भी लग जाते हैं तो क्या होता है कि उतनी ही बोतलें ज़्यादा लगती जाती हैं, क्योंकि बोलने से शराब का जो नशा है या सुरूर जो है वो कम हो जाता है और इसी कारण वो ज़्यादा से ज़्यादा और शराब पीने लग पड़ते हैं। दोस्तों, इस चीज़ से सीख करिए, ये जो लॉकडाउन चला है, आजमा कर देख लीजिए आप कि अगर आप इस तरह से दारू पीते हैं, शराब पीते हैं तो उस नशे का लुत्फ़ उठाएँ या और ये सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको एज आ मेडिसिन काम करेगी। आपके अंदर जैसे कोई तनाव है, किसी भी प्रकार का आपको रोग है, उसमें ये आपको बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि आपको एक तनाव से मुक्त करेगी। बहुत सारे लोगों को अपने कारोबार से, अपने कई वजह से टेंशन है आजकल। कईयों, कई लोगों को खाने की, कई लोगों को जैसे दुकानदारी है या कुछ भी है, या काम की चिंता है तो आप एक किस्म के तनाव से मुक्त हो जाते हैं। तो इन दिनों में अगर कोई शराब पीता है तो अगर इस ढंग से पिए तो निश्चित तौर पर उसका जो तनाव है वो कम होगा इस तरीके से। ऐसा नहीं कि सुबह बैठ जाएँ पीने और रात तक पीते रहें, लेकिन शाम को ही खाना खाने से पूर्व आधा घंटा पहले इसको यूज़ करें। आप देखेंगे कि इसका आपको दिन प्रतिदिन कितना लाभ मिलता है और मिलेगा। और इससे क्या होगा, एक और चीज़ हो जाएगी, जैसे आप डेली क्वार्टर या आधा पीते हैं, कुछ लोग डेली पूरा क्वार्टर मारते हैं या आधा पीते हैं, तो उनकी आदत जो है वो भी बदल जाएगी। आप अपने आप में देखेंगे कि जहाँ मैं एक क्वार्टर लगाता था या पूरा आधा लगा लेता था, तो उसमें देखेंगे कि ये बहुत ही अच्छा सिस्टम है। तो आपकी इसमें दारू छोड़ने की या कम करने की आपकी उसमें प्रबल क्षमता हो जाएगी और आपको ये एक निरोगी शरीर भी प्रदान करेगी। और जबकि आप डेली बहुत ज़्यादा पीते हैं या कभी कभार भी बहुत ज़्यादा पी लेते हैं तो आपके शरीर के लिए नुकसानदायक है। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। आगे भी मैं एक दो video शराब के ऊपर डालूँगा, उन्हें भी ज़रूर देखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।